हेलो दोस्तों, कैसे आप सब? उम्मीद करता हूं कि आप सब अच्छे होंगे और बेहतर तरीके से तैयारी कर रहे होंगे। तो देखिए, ssc cgl का एग्जाम चूंकि चल रहा है, ठीक है, और इसमें algebra से डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, यानी कि आपको केवल फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन पूछा जा रहा है, ठीक है। तो algebra में यदि आपको फार्मूला याद है तो आप इस क्वेश्चन को कर ले जाएंगे। तो चलिए ऐसे प्रश्नों को हम लोग देखते हैं कि कैसे सॉल्व किया जाता है, ठीक है, और क्या ट्रिक है, क्योंकि आप यदि फार्मूला है, फार्मूला बेस्ड ट्रिक है, आप इसे नहीं जानेंगे तो आप उसे सॉल्व करेंगे तो बहुत ही लंबे सॉल्व करेंगे और हो सकता है कि शायद आप उसमें फंस भी जाए। तो चलिए देखिए, इस algebra का हम लोग इंपॉर्टेंट कंसेप्ट को देखते हैं। तो देखिए दोस्तों, कंसेप्ट में जैसे कि पढ़ा है कि if x plus one बटा एक्स बराबर के है, ठीक है। अब ऐसा फॉर्म तो आप लोग क्वेश्चन सॉल्व करते होंगे, देखते ही होंगे कि x plus one बटा एक्स और ये के, ये के जो है वो कोई भी नंबर हो सकता है, ठीक है। ये नंबर नेगेटिव, पॉजिटिव या तो फिर रूट के अंदर भी हो सकता है, तो ये के कोई नंबर है। और इसके बाद यदि हम लोगों से पूछा जाता है कि एक्स स्क्वायर प्लस वन बटा एक्स स्क्वायर का वैल्यू निकालना है, ठीक है, यानी कि एक्स प्लस वन बटा एक्स यहाँ पे केवल देख सकते हैं कि ये पॉजिटिव साइन है, ठीक है। और फिर से पूछ रहा है कि एक्स स्क्वायर प्लस वन बटा एक्स स्क्वायर बराबर क्या होगा, तो इसका डायरेक्ट फॉर्मूला हो जाता है के स्क्वायर माइनस टू, यानी कि यहाँ पे जो नंबर दिया रहेगा उसे हम लोग के मान लेते हैं, तो इसी का स्क्वायर करेंगे, इसमें से दो माइनस कर देंगे तो ये इसका फॉर्मूला हो जाता है, ठीक है। यानी इसी तरह से इसका हम लोग डायरेक्ट सॉल्व कर पाएंगे। फिर नेक्स्ट का आता है if x minus one बटा एक्स बराबर के, यानी कि यहाँ पे देख सकते हैं कि एक्स यहाँ पे माइनस में है, ठीक है, एक्स माइनस वन बटा एक्स बराबर के है, और तब पूछ रहा है कि एक्स स्क्वायर प्लस वन बटा एक्स स्क्वायर के बराबर क्या होगा, यानी कि यहाँ पे क्वेश्चन देख सकते हैं कि माइनस में दिया है लेकिन पूछ प्लस में रहा है। तो इसके लिए जो फॉर्मूला हो जाएगा के स्क्वायर प्लस टू, यानी कि यहाँ पे माइनस है और प्लस में पूछेगा तो यहाँ पे के स्क्वायर प्लस टू ये प्लस में हो जाएगा और ऊपर वाले में देखेंगे ये माइनस है, ठीक है। फिर चलिए नेक्स्ट हम लोग देखते हैं तीसरा में, तो क्या है कि if x minus one बटा एक्स बराबर के है, चूंकि के पहले ही समझा दी कि के बराबर कोई नंबर हो सकता है, तो x minus one बटा एक्स बराबर के है, और तब पूछा कि एक्स क्यूब माइनस वन बटा एक्स क्यूब बराबर क्या होगा, ठीक है। तो इसके लिए डायरेक्ट जो फॉर्मूला आता होता है k cube plus three k, यानी कि उसी नंबर का क्यूब करना है और फिर उसी नंबर को तीन के साथ मल्टीप्लाई करके जोड़ देना है, ठीक है। ये किसके लिए है, जिसमें दिया रहेगा कि x minus one बटा एक्स, ठीक है, यहाँ पे माइनस दिया रहेगा। फिर नेक्स्ट देखते हैं प्लस वाला में, तो क्या है कि if x plus one बटा एक्स, देख सकते हैं कि यहाँ पे माइनस इसमें अगर प्लस आ गया तो x plus one बटा एक्स बराबर के है, ठीक है। और इसके बाद पूछेगा कि एक्स क्यूब प्लस वन बटा एक्स क्यूब बराबर क्या होगा, ठीक है। तो इसका फॉर्मूला डायरेक्ट हो जाता है कि k cube minus three k, यानी कि जो नंबर दिया रहेगा उसको हम लोग क्यूब करेंगे, माइनस कर देंगे कितना, तो इस उसी नंबर को तीन से गुना करके, ठीक है। फिर चलिए नेक्स्ट आगे टाइप का हम लोग देखते हैं। तो देख सकते हैं कि नेक्स्ट टाइप क्या है कि x का पावर फोर माइनस वन बटा x का पावर फोर है, ठीक है। यदि इसका हम लोग को निकालना रहेगा तो इसे हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे, तो इसके लिए हम लोग को चाहिए कि एक्स स्क्वायर प्लस वन बटा एक्स स्क्वायर, इसके साथ में फिर हम लोग को चाहिए एक्स प्लस वन बटा एक्स और एक्स माइनस वन बटा एक्स, ये तीनों को आपस में गुना कर देंगे। फिर नेक्स्ट पूछता है कि एक्स का पावर फाइव प्लस वन बटा एक्स का पावर फाइव, तो इसके हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे, तो इसका जो फॉर्मूला आता है वो आता है एक्स स्क्वायर प्लस वन बटा एक्स स्क्वायर, फिर एक्स क्यूब प्लस वन बटा x cube minus x plus one बटा एक्स होता है, ठीक है। ये इसका फॉर्मूला होता है, ये दोनों को गुना करके इसमें ये माइनस कर देंगे एक्स प्लस वन बटा एक्स, तो ये एक्स का पावर फाइव प्लस वन बटा एक्स का पावर फाइव आ जाएगा। फिर नेक्स्ट यहाँ पे देखते हैं ये सातवां नंबर क्वेश्चन है, ठीक है, कि एक्स का पावर फाइव माइनस वन बटा एक्स का पावर फाइव है, ठीक है।
तो इसके लिए जो डायरेक्ट फार्मूला होता है वो क्या होता है कि एक्स स्क्वायर प्लस वन बटा एक्स स्क्वायर और एक्स क्यूब माइनस वन बटा एक्स क्यूब, ये दोनों को आपस में गुना कर देंगे और इसमें माइनस कर देंगे एक्स माइनस वन बटा एक्स का वैल्यू, ठीक है, ये इसका फॉर्मूला है। तो यहाँ से देख सकते हैं। तो चलिए नेक्स्ट आगे हम लोग देखते हैं। फिर यदि पूछ देता है कि x का पावर सेवन प्लस वन बटा x का पावर सेवन, ठीक है, तो हम लोग कैसे निकालेंगे, तो इसके लिए x का पावर फोर प्लस वन बटा x का पावर फोर, इसको गुना कर देंगे एक्स क्यूब प्लस वन बटा एक्स क्यूब और इसमें माइनस कर देंगे एक्स प्लस वन बटा एक्स को, ठीक है। फिर यदि पूछ देता है कि x का पावर सेवन माइनस वन बटा एक्स का पावर सेवन बराबर कैसे निकालेंगे, तो इसके लिए हम लोग x का पावर फोर प्लस वन बटा एक्स का पावर फोर और इसको गुना करेंगे एक्स क्यूब माइनस वन बटा एक्स क्यूब प्लस, ठीक है, यानी यहाँ पे माइनस दिया हुआ है तो यहाँ पे हम लोग प्लस करेंगे और एक्स माइनस वन को हम लोग घटा देंगे, ठीक है, ये इसका डायरेक्ट फॉर्मूला हो जाता है। फिर यदि पूछ देता है कि x का पावर एट माइनस वन बटा एक्स का पावर एट, ठीक है, तो इसे हम लोग कैसे निकालेंगे, तो इसके लिए हम लोग क्या करते हैं कि x का पावर फोर प्लस वन बटा एक्स का पावर फोर ये निकालेंगे, फिर इसको हम लोग गुना कर देंगे एक्स स्क्वायर प्लस वन बटा एक्स स्क्वायर, फिर इसको गुना करेंगे एक्स प्लस वन बटा एक्स और इसको गुना कर देंगे एक्स माइनस वन बटा एक्स को, ठीक है, इन सारे का आपस में गुना कर देंगे तो एक्स का पावर एट माइनस वन बटा एक्स का पावर एट का वैल्यू निकल जाएगा, ठीक है। यहाँ तक तो हम लोग देख लिए। अब चलिए कुछ और भी बातों को हम लोग करते हैं। यहाँ से देखिए दोस्तों कुछ और इंपॉर्टेंट बातें हैं जो आप लोगों को जानना काफ़ी जरूरी है, ठीक है, क्योंकि इससे भी डायरेक्ट डायरेक्ट सवाल पूछा जाता है। जैसे कि if x plus one बटा एक्स बराबर टू है तो, तो जरूरी नहीं कि केवल एक्स है, ठीक है, इसके जगह कोई सभी वेरिएबल हो सकता है, और इतना बराबर टू है तो हम लोग एक्स का वैल्यू क्या है कि वन होगा, और ये हमेशा होगा, ठीक है। यहाँ पे चाहे कुछ भी दिया रहे उससे फर्क नहीं पड़ता, और बस उसका वैल्यू अगर दो दिया हुआ है उतना बराबर, ठीक है, तो x का वैल्यू हमेशा हम लोग वन लेकर के चलेंगे, ठीक है, यानी वन होगा ही। उसी के साथ में यदि x plus one बटा x बराबर माइनस टू दिया रहे, ठीक है, यानी ऐसा फॉर्मेट में माइनस टू दिया रहे तो हम लोग x का वैल्यू क्या मानेंगे, हमेशा माइनस वन लेंगे, ठीक है। देखिए ऐसा इसलिए क्योंकि ये x का वैल्यू हम लोग माइनस वन रखेंगे तो यहाँ पे माइनस वन हो जाएगा, फिर प्लस वन बटा माइनस वन, अब यहाँ से माइनस वन और यहाँ से ये प्लस माइनस माइनस, ठीक है, माइनस वन माइनस वन बराबर माइनस टू हो जाता है, तो इसके सेटिस्फाइड करता है, ठीक है। इसलिए क्या होगा कि यहाँ पे x का वैल्यू डायरेक्ट माइनस वन हो जाएगा। और फिर यदि x plus one बटा x का वैल्यू वन रहा, ठीक है, तो हम लोग एक्स क्यूब का वैल्यू माइनस वन लेंगे, यानी कि x plus one बटा एक्स देख सकते हैं सिंपल है और इसके बराबर वन रहा तो इसके लिए क्या हो जाएगा, एक्स क्यूब का वैल्यू माइनस वन हो जाता है, ठीक है। और यदि x plus one बटा एक्स बराबर वन है तब क्या हो जाता है कि x square minus x plus one बराबर जीरो होता है, ठीक है, ये इसे सेटिस्फाइड इस इक्वेशन को कर जाता है, ठीक है। तो I hope कि दोस्तों आप लोगों ने यहाँ तक algebra के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को समझ लिया होगा और आप इसे अच्छे तरीके से याद भी कर लेंगे ताकि एग्जाम में प्रश्न आए तो आप ऐसे प्रश्नों को ना छोड़ें। तो उम्मीद करता हूँ कि यहाँ तक आप लोगों को अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। और यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि इसी तरह के नए नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुँच सके।